तो भाई आज हम देखने वाले क्लास 12th Maths का बहुत ज़्यादा ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन देख सकते हो आप, कह रहा है सिद्ध कीजिए Intregationका सवाल zero to pi by two d x upon one plus root tan x equal to pi by four, ठीक है। हमें ये सिद्ध करना है, ठीक है। तो एकदम आसान क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। बार बार पूछा जाता है, ठीक है, हर साल। तो इस बार भी आपके एग्जाम में आ सकता है। तो यार प्लीज़ वीडियो को स्किप ना कीजिएगा क्योंकि 27 फरवरी कल ही है, ठीक है। तो एकदम आसानी से इस क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलो बात करते हैं, इस क्वेश्चन को हम लोग सिद्ध करके आपको दिखाते हैं। तो सिंपल देखो यहाँ पे लिखते हैं left hand side equal to, ये जो लेफ्ट हैंड साइड पे लिखा है मतलब बाएँ पक्ष पे जो लिखा है आपको नोट कर देना, वही सिंपल, कुछ नहीं करना, लेफ्ट हैंड साइड वाला लिख देना है। क्या लिखोगे, Intregationका सवाल zero to pi by two d x upon one plus root tan x, इतना लिख दोगे, d x upon one plus root tan x, ठीक है। अब इतना जब हो जाएगा लेफ्ट हैंड साइड पे आपका जो ये लिखा है one plus root tan x, इसको आपको सिंपल लिख देना है। और फिर क्या करना है, अगली लाइन पे आपको इसे आई के इक्वल मान लेना। आई का मतलब Intregationका सवाल, ठीक है, Intregationका सवाल आई के इक्वल मान लेना है। और एक चीज़ और करना है, जो टेन एक्स है, टेन एक्स को आपको पता है हम लोग sine x upon cos x के रूप में लिख सकते हैं। तो सिंपल टेन एक्स की जगह हम लोग लिख देते हैं sine x upon cos x, ठीक है। तो देखो one plus root sine x upon root cos x हमने यहाँ पे लिख रखा है, ठीक है। मतलब टेन एक्स का आपको पता है sine x upon cos x होता है, तो सिंपल वही रूट में है तो root sine x upon root cos x हो गया, ठीक है। तो आसानी से कर लोगे। और ये जो वन था इसको वन अपॉन वन लिख देते हैं। अब क्या होगा यहाँ पे जो वन अपॉन वन वाला है और आपका जो कॉस रूट कॉस एक्स है इसका क्या होगा, एलसीएम हो जाएगा और एलसीएम में आपका रूट कॉस एक्स आ जाएगा, ठीक है। एलसीएम लेना तो आता ही होगा। आप देखो ऊपर जब ये जो वन है इसका रूट कॉस एक्स से गुणा होगा तो ऊपर क्या हो जाएगा, root cos x plus root sine x, और अपॉन में क्या आ गया, रूट का कॉस एक्स, ठीक है, और ऊपर हो गया डी एक्स। तो इतना आसानी से कर लोगे। अब ये जो रूट कॉस एक्स है ये आपका चला जाएगा ऊपर, जो सबसे नीचे वाला रूट कॉस एक्स है ये आपका ऊपर चला जाएगा। तो सिंपल I इक्वल टू क्या हो जाएगा, Intregationका सवाल zero to pi by two, और ये जो रूट कॉस एक्स ये आपका कहाँ चला गया, ऊपर, ठीक है। जब ये ऊपर चला जाएगा तो क्या बचेगा, root cos x upon root cos x plus root sine x. अब ये जो आया है इसे आपको मान लेना इक्वेशन नंबर वन या कह सकते हो समीकरण नंबर एक, ठीक है। इतना कर लोगे, समीकरण एक इसे मान लोगे, कुछ नहीं किया अभी तक, केवल टेन एक्स को cos x upon sine x लिखा, ओ sorry sine x upon cos x लिखा था और समीकरण एक बना लिया सॉल्व करके। अब आपका क्या होगा, इस क्वेश्चन पे आपको एक प्रॉपर्टी लगानी होगी, आपने पढ़ रखी होगी, Intregationका सवाल zero to a f of x d x equal to होता है Intregationका सवाल zero to a f of a minus x d x. ये आपका एक गुणधर्म है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे तैयार जरूर कर लेना क्योंकि सब क्वेश्चन में ज़्यादातर ये लगता है, ठीक है। तो ए की जगह अगर बात करें इस ऊपर वाले में क्या है आपका, ए की जगह पाई बाई टू, ए की जगह क्या है यहाँ पे पाई बाई टू, तो सिंपल यहाँ पे ए की जगह पाई बाई टू हो जाएगा। जैसे ए माइनस एक्स हो रहा है वैसे हो जाएगा pi by two minus x. देख सकते हो एफ ऑफ एक्स की जगह क्या हो गया, f of a minus x, वैसे ही यहाँ पे हो जाएगा pi by two minus x. तो वही हो गया, देखो जहाँ जहाँ एक्स था वहाँ वहाँ आपको pi by two minus x लिख देना है, ठीक है। तो कॉस एक्स था तो हमने लिख दिया cos pi by two minus x, नीचे भी कॉस एक्स है तो cos pi by two minus x, और साइन एक्स की जगह sine pi by two minus x, ठीक है।
अब क्या होगा, देखो आपको एक फॉर्मूला तो पता ही होगा इसकी, कॉस नब्बे माइनस थीटा या कह सकते हो cos pi by two minus x किसके इक्वल होता है, साइन एक्स के, और sine pi by two minus x किसके इक्वल होता है, कॉस एक्स के, तो वही रख दिया और इंटू डी एक्स। अब इसको मान लो समीकरण नंबर दो, इसको क्या मान लेना आपको, समीकरण नंबर दो। अभी ऊपर समीकरण एक माना था, नीचे मान लिया समीकरण दो, ठीक है। अब क्या करना है, जो समीकरण एक और समीकरण दो है इनको आपको जोड़ देना है आपस में, ठीक है। समीकरण एक और समीकरण दो को आपस में आपको करना है क्या भैया, जोड़ देना है सिंपल। तो देखो हमने लिख रखा है समीकरण एक व दो को जोड़ने पर, ठीक है। अब इन दोनों समीकरणों को हम लोग जोड़ देते हैं। देखो समीकरण एक ही ये वाला था आपका, बाएं पक्ष को बाएं पक्ष से और दाएं पक्ष को दाएं पक्ष से जोड़ना है, ठीक है। तो सिंपल जोड़ देते हैं। देखो हमने यहाँ पे बाएं पक्ष आई प्लस आई लिख दिया और इधर इन दोनों को जोड़ दिया, ठीक है। ये तो थे आपका पहला समीकरण और दूसरा समीकरण, देख सकते हो पहले पे आपका लेफ्ट हैंड राइट हैंड पे ये है, दूसरे पे आपका राइट हैंड पे ये, तो इन दोनों को हमने क्या कर दिया, आपस में जोड़ ही तो दिया है, तो सिंपल आपको भी जोड़ देना है। तो आई प्लस आई हो गया टू आई, और ये जो आपके ऊपर वाले थे इनको भी जोड़ दिया हमने, ठीक है। तो देख सकते हो ऊपर वाले भी आपके जुड़ गए। तो क्या हो गया यहाँ पे, जब इसका एलसीएम लोगे तो नीचे क्या आ जाएगा, root cos x plus root sine x, और ऊपर क्या हो जाएगा, root cos x plus root sine x into d x, मतलब एलसीएम ले लिया हमने, ठीक है, पूरा एलसीएम लिया है। तो टू आई इक्वल टू, आप देखो ये जो दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि बराबर है root cos x plus root sine x ऊपर भी नीचे भी। तो अब क्या बचा इसकी जगह वन, तो two I equal to integration zero to pi by two one into d x, ठीक है। अब ये जो वन का समाकलन आपको करना पता होगा क्या होता है, वन का समाकलन एक्स के सापेक्ष एक्स होता है, ठीक है। तो टू आई इक्वल टू हो गया एक्स और लिमिट लग गई जीरो से पाई बाई टू, ठीक है। अब तो एकदम आसान, तो टू आई इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक बार एक्स की जगह पाई बाई टू रख दो, फिर माइनस लगाओ और फिर एक बार जीरो रख दो, तो pi by two minus zero, ठीक है। तो टू आई इक्वल टू क्या आ जाएगा, अब यहाँ से pi by two minus zero था, अब ये जो टू है यहाँ का टू देख रहे हो, जो टू आई पे टू लगा है, ये टू आपका आ जाएगा नीचे, ये टू कहाँ आ जाएगा नीचे, तो आई इक्वल टू क्या हो जाएगा पाई बाई फोर, ठीक है। आई इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका पाई बाई फोर, ठीक है। तो यहाँ से आप सिद्ध कर सकते हो, देख सकते हो, यही हमें सिद्ध करना था। आई हमने इसी समीकरण को तो मान रखा है इंटीग्रेशन जीरो बाई जीरो से pi by two d x upon one plus root tan x, तो इसको हमने लिख दिया पाई बाई फोर के इक्वल। हमें भाई यही सिद्ध करना था, एल एच एस को आर एच एस के इक्वल आसानी से सिद्ध कर सकते हो आप। और ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो इसे जरूर तैयार कर लेना, ठीक है। तो एकदम आसान क्वेश्चन था, तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। Okay, thanks for watching this video.